टेस्टोस्टेरोन हमारे बॉडी में एक ऐसा नेचुरली अकरिंग हार्मोन है जो मसल ग्रोथ और मसल डेवलपमेंट करता है। पर क्या होगा अगर हम टेस्टोस्टेरोन को आर्टिफिशियली यानी कि सिंथेटिकली अपने बॉडी में इंजेक्ट कर लें तो आपको बहुत ही ज्यादा इंसेन रिजल्ट्स मिलेंगे। फॉर एग्जांपल, एक रिसर्च हुई जिसमें कुछ पार्टिसिपेंट्स को दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। एक ग्रुप को बोला गया कि आपको हर हफ्ते 600 हंड्रेड टेस्टोस्टेरोन लेना है, दूसरे ग्रुप को टेस्टोस्टेरोन नहीं दिया गया। रिजल्ट के अंत में यह पाया गया कि वो ग्रुप जो टेस्टोस्टेरोन लेता था उसने तीन से छह गुना ज्यादा मसल ग्रोथ अचीव की है as compare to natural lifters के। वहीं पे एक और रिसर्च में तो यह भी देखा जा चुका है कि अगर आप टेस्टोस्टेरोन लेते हैं यानी कि स्टेरॉयड लेते हैं और वर्कआउट नहीं करते हैं तो आप ज्यादा मसल गेन कर पाएंगे उन नेचुरल लिफ्टर्स के जो लोग टेस्टोस्टेरोन नहीं लेते थे पर वर्कआउट डेली करते थे। तो जो स्टेरॉयड गेन होता है वो टेम्परेरी होता है, ये परमानेंट नहीं होता, क्योंकि नेचुरली आपकी बॉडी उतना लेवल ऑफ टेस्टोस्टेरोन कहीं बना ही नहीं पाएगी जितना आप सिंथेटिकली इंजेक्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट स्टेरॉयड छोड़ने के बाद आपकी बॉडी को अप टू फोर मंथ्स लगता है वापस से अपनी नेचुरल टेस्टोस्टेरोन लेवल पे आने के लिए। तो अगर आप मेरी तरह एक नेचुरल लिफ्टर हैं जो कंपीट नहीं करता तो क्या फायदा है ऐसे टेम्परेरी गेन का?